सपा नेता ने की बहन Mayawati की जमकर तारीफ, बसपा को लेकर ये क्या कह दिया। जी हाँ दोस्तों, आपने बिल्कुल सही सुना। मैं हूं पराग महेंद्र, आप देख रहे हैं nationalchaupal। जिस प्रकार लोकसभा 2024 के चुनाव है, इसके साथ साथ विधानसभा के चार प्रदेशों के अंदर में जो चुनाव है, इसके मद्देनजर रखते हुए लगातार राजनीतिक उठापटक देखने को मिल रही है। ऐसे में तमाम तरह के जो बयान निकलकर सामने आते हैं, जिन बयानों को लेकर एक सुर्खियां बन जाती है। और ऐसा ही देखा जा रहा है समाजवादी पार्टी के माध्यम से, जो समाजवादी पार्टी के नेता रोली तिवारी, इनके माध्यम से एक बड़ा बयान दिया गया है। बयान दिया गया है बहुजन समाज पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष बहन Mayawati इनको लेकर। बहन Mayawati को लेकर तमाम जो बड़ी बातें रोली तिवारी इनके माध्यम से की गई है, जो कि पूर्व विधायक भी रह चुकी है, जिसके मद्देनजर रखते हुए एक नया विषय कहने के चर्चा का छिड़ चुका है और ये विषय लगातार तुल पकड़ता हुआ भी नजर आ रहा है। खासतौर पर देखा जाता है जब उत्तर प्रदेश के अंदर में बहुजन समाज पार्टी का जो शासनकाल रहा, जिस शासनकाल को समय समय पर याद किया जाता है और आज भी उस शासनकाल को याद किया जाता है, जिस तरीके से बहुजन समाज पार्टी के माध्यम से कानून के माध्यम से कानून का राज प्रस्थापित किया गया, तमाम तरीके से गुंडा प्रवृत्ति के जो लोग थे वो उनको कहने कि उत्तर प्रदेश को छोड़कर भागना पड़ा। तमाम तरीके से ऐतिहासिक जो चीजें हुई है उसको आज भी उत्तर प्रदेश की जनता बार-बार याद करती है और शायद उन्हीं तमाम चीजों को लेकर रोली तिवारी का ये बड़ा बयान है, जहां पर रोली तिवारी ने साफ कह दिया कि बहुजन समाज पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष बहन Mayawati इनके नेतृत्व के अंदर में जो सरकार उत्तर प्रदेश के अंदर में चली, उस सरकार के बदौलत ये देखा गया कि बहन जी मतलब Mayawati जी के कार्यकाल में यूपी में लॉ एंड ऑर्डर बहुत अच्छा था। मतलब कि कानून के माध्यम से कानून का राज प्रस्थापित करने का काम उत्तर प्रदेश में अगर किसी ने किया है तो बहुजन समाज पार्टी के शासनकाल में बहन Mayawati के द्वारा हुआ है और जिसके कारण जो चीजें संभव हो पाई वो इस हद तक के संभव हो पाई। तमाम जो गुंडा प्रवृत्ति के लोग हैं, जो गुंडा राज लाने वाले लोग हैं, या फिर कहीं ना कहीं, अ, खासतौर पर तमाम, अ, जो अपराध है उसको अंजाम देने वाले लोग हैं, वो इस हद तक के थर-थर कांपते थे। उत्तर प्रदेश के अंदर में जब बहुजन समाज पार्टी की सरकार आ जाती थी, ऐसे में उत्तर प्रदेश को छोड़कर तमाम प्रदेशों में जाकर वो भाग जाते थे। और ऐसे में उनका ये मानना था कि अगर हम उत्तर प्रदेश के अंदर में रहेंगे तो कहीं ना कहीं हमको सलाखों के पीछे डालने का काम कर दिया जाएगा। और इसीलिए तमाम तरह की जो चीजें उत्तर प्रदेश के अंदर में बहुजन समाज पार्टी के शासनकाल में देखी गई, जहां पर हजारों की संख्या और लाखों की संख्या में जो तमाम, अ, गुंडा मानसिकता रखने वाले लोग हैं, कहीं ना कहीं दंगाई लोग हैं, अनेकों प्रकार की चीजें भड़काने वाले लोग हैं, उनको सलाखों के पीछे डालने का काम, उनके ऊपर में तमाम तरीके से मुकदमे जो दर्ज नहीं होते थे, समय से पहले दर्ज होने के पहले दबा दिए जाते थे, उनके ऊपर में कड़ी कार्रवाई करने का काम किया गया। जो खासतौर पर तमाम जो दलित आदिवासी पिछड़े समाज के आने वाले जो लोग हैं, इनके ऊपर में जाति के नाम पर जो अन्याय अत्याचार होता था, जिसकी हद पार हो चुकी थी, जो अपने चरम सीमा पर पहुंच चुका था, उन तमाम तरीके की जो चीजों पर अंकुश लगने का काम हुआ। और इतना ही न देखा या ये भी गया, तमाम दलित आदिवासी और पिछड़े तबके के, खासतौर पर सवर्ण समाज के भी जो गरीब समाज के लोग हैं, ये अगर पुलिस स्टेशन के अंदर में जाते थे तो उनकी तमाम सुनवाई होती थी, उनके एफआईआर लिखे जाते थे, तमाम तरीके से उनको न्याय भी मिलता था। ये चीजें कहीं ना कहीं बहुजन समाज पार्टी के शासनकाल में हो पाई है, जिसके कारण उन तमाम चीजों को अब पूरे उत्तर प्रदेश की जनता बार-बार याद करती है। और इतना ही नहीं तो विपक्षी दल के तमाम जो नेता है वो भी बहन Mayawati के इस बहुजन समाज पार्टी के द्वारा चलाए गए शासनकाल को याद करते हैं। और इसी मसले को लेकर रोली तिवारी जो समाजवादी पार्टी की नेता है, इन्होंने बहन Mayawati की जमकर तारीफ की है और बहुजन समाज पार्टी को लेकर भी तमाम ये बातें कही है। तो आप कल्पना करिए कि बहुजन समाज पार्टी का शासनकाल जो उत्तर प्रदेश के अंदर में रहा और उसी प्रकार के शासनकाल की संकल्पना को लेकर तमाम प्रदेशों के अंदर में अगर बहुजन समाज पार्टी अपनी सत्ता में आ जाती है या फिर Bahujan Samaj party balance of power के चलते अगर सरकार में भी शामिल हो जाती है तो परिवर्तन आपको देखने को मिलेगा और वो परिवर्तन निश्चित रूप से उत्तर प्रदेश के जैसा ही होगा, क्योंकि बहुजन समाज पार्टी कहती है, बार-बार ये कहती है कि हम अपने चुनाव के दौर में किसी भी प्रकार का कोई घोषणा पत्र जारी नहीं करते। इस देश के अंदर में जो भारतीय संविधान है यही हमारा घोषणा पत्र है और बहुजन समाज पार्टी कथनी में से अधिक तो करने में ज्यादा विश्वास रखती है, सिर्फ बोलने में विश्वास नहीं रखती, तो उसको तमाम चीजों को इंप्लीमेंट करने, अमल में लाने के लिए भी कोशिश करती है। वह तमाम बातें बहन Mayawati हमेशा से ही अपने तमाम भाषणों के अंदर में लगातार कहती है। बहुजन समाज पार्टी के तमाम पदाधिकारी, नेता, कार्यकर्ता लगातार इस बात को दोहराने का काम करते। तो रोली तिवारी के माध्यम से जो बहुजन समाज पार्टी के शासनकाल को याद किया गया है और खासतौर पर उत्तर प्रदेश के अंदर में अगर आप निश्चित रूप से देखें तो आपको बसपा के शासन के माध्यम से जो काम किया गया है उसके अलावा कहीं ना कहीं दूसरा और खासतौर पर काम देखने को नहीं मिलेगा। और ये भी काफी लोग कहते हैं कि उत्तर प्रदेश को अगर किसी ने उत्तर प्रदेश बनाया है तो बहुजन समाज पार्टी ने बनाया है, वो बहन Mayawati ने बनाया। इस पूरे मसले को लेकर क्या आपकी राय प्रतिक्रिया है और समाजवादी पार्टी के नेता रोली तिवारी इनके माध्यम से जो बयान दिया गया है इसको लेकर क्या आपकी राय है उसे भी हमें लिखकर जरूर बताएं। बने रहे Nationalchaupal के साथ, मिलते हैं नए वीडियो में, तब तक के लिए जय भीम, जय भारत।
बहुजन विचारधारा को घर घर तक पहुँचाने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और बेल आइकन की घंटी दबाना ना भूलें।